Hello children, standard fourth, subject Hindi, revision. Take your Hindi notebook and open it. Write revision question number three. सही या गलत लिखो। आपको यहाँ पर सेंटेंस दिए हैं। सेंटेंस सही है तो हमें राइट करना है, अगर सेंटेंस गलत है तो हमें रॉन्ग करना है। नंबर वन, हाथी केले खाता है, ये सेंटेंस सही है। नंबर टू, चूहा दर्जी से डर गया, ये सेंटेंस रॉन्ग है क्योंकि चूहा दर्जी से डरता नहीं है, वो उसके पास जाता है टोपी सिलवाने के लिए। नंबर थ्री, हाथी अपनी सूंड हिला नहीं सकता, ये सेंटेंस रॉन्ग है क्योंकि हाथी अपनी सूंड हिला सकते हैं। नंबर फोर, बुढ़िया का घर टपकने लगा, ये सेंटेंस राइट है। नंबर फाइव, लड़के के साथ डाली भी झूला झूल रही है, ये सेंटेंस राइट है। नंबर सिक्स, मटके पर पानी टपक रहा था, ये सेंटेंस रॉन्ग है क्योंकि बुढ़िया के घर में पानी टपकने की वजह से उसके चूल्हे के ऊपर पानी टपक रहा था, मटके के ऊपर नहीं, तो हमें रॉन्ग लिखना है। नंबर सेवन, कसीदेकार ने चूहे को कचहरी में जाने से रोका, ये बात सही है। नंबर एट, टोपी पर काढ़ा हुआ कसीदा देखकर चूहा बहुत दुखी हुआ, ये सेंटेंस रॉन्ग है क्योंकि अपनी टोपी के ऊपर काढ़ा हुआ कसीदा देखकर चूहा खुश हो जाता है, इसलिए यहाँ पर हमें रॉन्ग करना है। नंबर नाइन, बुढ़िया चावल पका रही थी, ये सेंटेंस राइट है। नंबर टेन, हाथी पानी में जाने से डरता है, ये सेंटेंस रॉन्ग है क्योंकि हाथी को पानी बहुत पसंद है, वो उसमें खेलते हैं, नहाते हैं इसीलिए ये सेंटेंस रॉन्ग है। नंबर इलेवन, दर्जी ने खुशी खुशी चूहे की टोपी सी दी। ये सेंटेंस रॉन्ग है, क्योंकि जब चूहा दर्जी के पास टोपी सिलवाने के लिए जाता है तब दर्जी उसे गुस्सा होकर बाहर चले जाने के लिए कहता है। नंबर ट्वेल्व, कूदते फांदते बाघ बुढ़िया के घर के पास पहुंचा। सेंटेंस राइट है, क्योंकि जंगल में बाघ बारिश के बड़े बड़ी बूंदों जैसे ओले कहते हैं उसे परेशान होकर वो बुढ़िया के पास आ जाता है। नंबर थर्टीन, ओलों की मार से बुढ़िया परेशान हो गई थी। ये सेंटेंस रॉन्ग है, क्योंकि ओलों की मार से बाघ परेशान हो गया था। नंबर फोर्टीन, बारिश रिमझिम बरसती है। ये सेंटेंस राइट है। नंबर फिफ्टीन, हाथी की सूंड लंबी होती है। ये सेंटेंस राइट है। Homework, copy one time in your notebook. Thank you.